Good morning class 3, okay, now we have already done exercise 4E, अब हम exercise 4F and 4G आज करेंगे, चीक है, तो we'll start with the exercise 4F, जिसमें अब आपने जो पहले sums किये थे, वो simple minus के sums थे, और उससे पहले जो chapter क्या था, उसमें simple plus था, अब हम ऐसी equations करेंगे, जिसमें minus और plus साथ साथ करने हो, ओके, तो इसका एक करने का एक system होता है, त तरीका होता है, वो मैं आपको बताता हूँ, कैसे होगा और उसी system से हमें इसको करना है, ठीक है, suppose करो आपको एक questions दे रखा है, 6108 minus 3178 plus 2863, ओके, अब इसको आप एक तो इस तरीके से कर सकते हो, कि 6108 में से आपने 3178 को पहले minus किया, जो answer आया, उसमें आपने 2863 को plus कर द 2597 को plus करोगे, फिर 3967 को minus करोगे, तो इतना करने के बजाए हम एक क्या trick से हम इसको easy कर सकते हैं, हम, हम इसको ऐसे करेंगे, सब पहले तो यह चीज़ आपको देखनी है, इसमें से कितने plus sign वाले हैं और कितने minus sign वाले हैं, ठीक है, इस number के आगे plus sign लगा हुआ है, इस number के आ बानते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे दो plus के हैं और एक minus के हैं, तो हम क्या करेंगे, हम add करेंगे plus sign वालो को, ठीक है, और यहाँ पे हम add करेंगे minus sign वालो को, ठीक है, तो यहाँ पे plus sign कौन से हैं, यह है, 6108 है, 6108 को plus को plus वाले से जोड़ देंगे, और minus कितने है, minus तो एक ह का है वो यहां लिख दो ठीक है minus का तो एक ही और यह plus का हो गया तो इसको पहले हम plus कर लेते हैं तो 8 plus 3 11 6 plus 1 7 8 plus 1 9 and 6 plus 2 is 8 तो यह हमारा आ गया 8 plus 7 8 9 7 1 और यहां पे हमार पस एक ही नंबर था minus 3 1 7 8 अब हम इसको minus करेंगे 8 9 7 1 में से हम 3 1 7 8 को minus करेंगे ठीक है तो यह आपका कैसे हुआ 6 11 11 8 3 8 16 16 7 9 8-1 7 & 5 यह आपका answer आगया आपका answer आगया 5793 तो आपको क्या करना है plus plus वालों को यहाँ पर add करना है minus minus वालों को यहाँ पर add करना है दोनों के जो answer आएंगे फिर उसको minus करेंगे एक और sum करके देखते है सपरोस करो ये question है 6786 minus 2086 प्लस 2597 minus 396 अब इसमें इसके आगे कुछ भी नहीं तो इसको आगे हम plus मान लेते हैं तो प्लस वाले कितने नमबर है यह प्लस वाला नमबर है और यह फ्लस वाला नमबर है और minus वाले कौन से number है ये minus वाला number है और ये minus वाला number है ठीक है तो हम क्या करेंगे हम यहाँ पर add करेंगे plus sign वालों को और यहाँ पर हम add करेंगे minus sign वालों को ठीक है तो plus के sign कौन कौन से इसमें 6, 7, 8, 6 क्या के plus है और 2, 5, 9, 7 क्या के plus है इनको plus करना है और minus वाले sign को भी हम add क करेंगे यहां पर ध्यान रखना माइनस मत करना माइनस वालों को माइनस कर दिया नहीं इनको भी हम एड करेंगे माइनस वालों को ठीक है यह प्लस वाले एड होंगे यहां पर माइनस वाले एड होंगे दोनों जगे पर प्लस होगा और जो फाइनल हम करेंगे वो हम माइनस कर यहां पर हमेशा दोनों जगे पर प्लस होगा चाहे वह आगे माइनस साइन हो या प्लस साइन हो ओके तो अब हम इसको प्लस करके देखते हैं तो इन दोनों को प्लस करते हैं इसका प्लस आ गया और यहां पर हम इसको प्लस करेंगे तो यहां पर आएगा तो यहां पर आएगा तो प्लस इसका माइनस ये वाला नमबर 6053 ठीक है अब इसको फाइनली माइनस करेंगे तो 0333 तो आपका आंसर आगया 3330 ओके तो इसको इस तरीके से करना है प्लस प्लस वालों को साथ में लेना है माइनस माइनस वालों को यहाँ पे साथ में लेके प्लस करना है उन दोनों का जो आंसर आएगा प्लस माइनस ये वाला नमबर ठीक है और आपका आंसर इस तरीके से आएगा ये easy है ठीक है इसमें हमको सरफ plus करना होता है एक बार minus करो और आपका सीधे answer आजाता है ठीक है तो इसी base पे आप exercise 4F के question number 1, 2, 3, 4, 5 करेंगे ठीक अब इसके बाद हमारे पास आती है word problems which is like this तो आप ये question number 1, 2, 3, 4, 5 इसी तरहे किसे करेंगे ये plus minus वाले question से जैसे मैंने आपको दो examples बता है अब question number 6, 7, 8, 9 word problems है मैं आपको अगेन इसको समझाऊंगा कि word problems में actually आपको करना क्या है कैसे equation बने की और उसी के basis पे आप इसको फिर आगे कर सकते हैं और मैं इसके solutions भेजूँगा ताकि आपको पता चले कि exactly इन word problems को आपको लिखना कैसे है ठीक है ओके तो अब हम इसको solve क करना start करते हैं पहला question है a man earns 6595 रुपीज पर मन्त and his wife earns 2585 रुपीज पर मन्त if they spend 7800 पर मन्त how much they save in month तो एक आदमी है जो की महिने में 6595 रुपीज कमाता है ठीक है 6595 रुपीज कमाता है और उसकी wife 2585 रुपीज 2585 रुपीज कमाते है तो दोनों मिलके totally इतने कमा लेते होंगे plus कर दे तो और उसमें से ये 7800 रुपीज कर देते हैं तो हमें बताओ कि उनके पास savings कित्ती होती तो ये आपकी equation बन गी वैसे plus minus वाली और इसको solve करेंगे तो आपको इसका answer पता चल ठीक, now coming to question number 7, question number 7 stage, the total number of books in the library are 8967, जो total number of books है library में वो है 8967, ठीक है, अब उसमें से text books है, ये जो 8987 है, इसमें कुछ text books है, इसमें कुछ fiction books है, इसमें कुछ travel books है और biography books है, चार अलग अलग तरीगे की books है, ठीक है, अब इसमें text books किती है, 2805, ठीक है, travel books किती है, 1789, एन biography किती है, 785, तो बची कॉन fiction books, अब fiction books हमें पता नहीं है किती है, तो हम क्या करेंगे, अगर हम total books में से, जो total books है हमारे पास, उसमें से अगर हम text books माइनस कर दें, travel books माइनस कर दें, और आपकी biography माइनस कर दें, तो हमें fiction books पता चल जाएंगी, तो ये देंगी, और इसको हम solve करेंगे, तो हमारा answer आजाएगा, question number 7 का, okay, now coming to question number 8, question number 8 state करता है, I cover 9785 km in 4 days, ये मैंने 4 दिन में total 9785 km मैंने cover कर लिये, अब उसमें हमने, पहले दिन हमने किये 2678, second day में करे 2090, और third day में करे 3998, अब हमें बताना है कि fourth day में मैंने किते km cover किये, तो easy है, जैसे ये वाला question था, total km हमें पता है, कितने है, 85, उसमें से हमने पहले दिन के km माइनस कर दिये, दूसरे दिन के km माइनस कर दिये, और तीस दिन के km माइनस कर दिये, तो हमें fourth day के km पता चल जाएंगे, तो ये आपकी equation मन की, इसको solve करेंगे, तो आपको इसका answer आजाएगा, okay, now the last question, question number 9, which is, Ram has collected 2085 stamp, total Ram ने 2085 stamps collect किये, okay, 935 US के थे, and 830 India के थे, how many stamps are there from the other countries, तो ये जो total stamps थे, इसके अंदर US के भी stamps थे, इंडिया के भी थे, और कुछ और countries के भी थे, अब हमें US और इंडिया के तो पता है, लेकिन हमें जितनी other countries के stamps थे, वो हमें पता करने, तो इसका भी हम ऐसे करेंगे, तो ninth question में, what we do, in question number 9, what we do, total stamps हम निकालेंगे 2085, उसमें से USA के stamps minus कर दिये, और उसमें से इंडिया के जित्ते थे, stamps वो minus कर दिये, तो इसका जो answer आएगा, इस equation का, वो हमें पता देगा, कि total other countries के, कितने stamps थे, ठीक है, तो ये जो सारी equations बनी है, ये again आपकी इसी format में बनी है, जो कि plus minus वाले में होती है, आप इसकी equation मनाईएगा, and accordingly then you can solve this, okay, तो इसके मैं आपको solutions भेजूँगा, क्योंकि ये word problems है, लेकिन आपको क्या करना है, एक एक करके word problem करनी है, और solutions के साथ simultaneously check करना है, और अगर कोई गलती हो, तो उसको वहीं के वहीं आप correct करेंगे, इस तरीके से आप word problems लिखना सीख जाएंगे, ठीक है, now coming to the next exercise, which is exercise 4E, 4G, जो कि आपकी estimation की exercise है, ठीक है, अब estimation कैसे निकाला जाता है, ठीक है, अभी हम कभी बात करते हैं न, कि भई, कि आप न, कितना सामान लेकर आए, तो हम कहते हैं कि हम करीबन करीबन इतना सामान लेकर आए हैं, लेकिन हमें exactly पता नहीं होता, जैसे अगर मैं आपसे 2 million km है, लेकिन हमें exactly थोड़ी पता है कितना है, हम तो अंदाजा लगाते हैं, कि कितना है, और मैं suppose मैं पूच्छा हूं कि अगर फ्रेमाइसस में हम खड़े हैं, तो मैं पूच्छा हूंगा मुझे बताना यह main gate किति दूर है, तो सब बोलेंगे सर approximately 100 meters दूर होगा, या 100 feet दूर होगा, लेकिन हमें exactly थोड़ी पता है कि 94 है या 106 है, तो उसको हम estimation कहते हैं, estimation हम निकालते कैसे हैं, ठीक है, किसी exact number का estimation हम कैसे निकालते हैं, यह exercise है, suppose करो 198 है, अगर मैं इसको इसका estimation निकालना है, तो मैं क्या करूँगा, जो की इसका पहला number होगा, उसके बाद वाला number में check करूँगा, यह वाला, ठीक है, अगर यह number फाइव से बड़ा है, तो इसके आगे वाला number change हो जाएगा, प्लस 1 हो जाएगा, ठीक है, कैसे, इससे 198 था, second number लिया, second number 9 है जो 5 से बड़ा है, तो यह जो नमबर है, यह हो जाएगा, 2, अगर वो 5 से बड़ा होगा, तो अ दो यूनिट है, दो 0 लगे, यह इसका estimation हो गया, suppose करो इसका estimation करना है, यहाँ पे second number क्या है, पहला number तो यह second number है 6, ठीक है, second number क्या है, 6, 6 5 से बड़ा है, तो इसके next वाला number, जो 4 है, यह change हो जाएगा 5 में, और यह हो जाएंगे, एक दो number है, 2 0 लग गया है, बड़ा number लेते है चलो, ठीक है, बड़ा number लिया, 4 5 4 0, second number कौन सा है, 5 है, तो यह 5 है, तो 5 या 5 से अगर बड़ा है, तो फिर यह आगे वाला number change हो जाएगा, तो यह कैसा हो जाएगा, यह 5 हो जाएगा, और कितने number है, 1 2 3 numbers है, 1 2 3 0 यह इसका estimation हो जाएगा, ठीक है, अगर number छोटा हो तो क्या होगा, suppose करो यह 1 है, ठीक है, यह second number 1 है, जो 5 से छोटा है, यह 5 से छोटा है, तो आगे के number में कोई change नहीं होगा, यह 7 का 7 ही रहे था, और यहाँ पे कितने number 0 लग जाएगे, 1 2 3 number है, तो 1 2 3 0 लग जाएगे, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भी second number 1 है, तो आगे वाला number change नह होगा, और कितने 0 लगेंगे, 1 2 3 digit है, 1 2 3 digit लग जाएगे, अब इसमें देखें, यह इसका second number क्या है, 7 है, यह 5 से बढ़ा है, तो यह change हो जाएगा, तो यह बन जाएगा 3, और कितने number है पीछे इसके, 1 और 2, तो यह 2 0 लग जाएगे, ठीक है, तो इस तरीके से estimation होगा, अ अगर यह वाला second वाला number 0 है, 1 है, 2 है, 3 है, और 4 है, तो no change, मतलब आगे वाले number में कोई change नहीं होगा, लेकिन अगर 5 है, 6 है, 7 है, 8 है और 9 है, तो आगे वाला number change होके plus 1 हो जाएगा, बस यही fundamental है आपका estimation का, तो अब मैं suppose करो कोई भी number ले लेता हूँ, मैं ले लेता हूँ 4, 4, 8, 9, या फिर एक number में यहाँ ले लेता हूँ, 5, 6, 7, 8, ठीक है, तो इसमें second number क्या है, 4 है, जो की 5 से छोटा है, तो यहाँ पे कोई change नहीं, 4 का 4 ही रहेगा, यह 0, यह 0, यह 0, यह 0, तीन number, तो यह इसका estimate हो गया, अगर 5, 6, 7, 8 का निकालना है, तो यह 6 है, जो 5 से ब estimate हो गया, चीक है, तो इसी basis पे हम exercise 4G के questions करेंगे, पहला जो सवाल है, वो कुछ ऐसा सा है, जैसे first का मैं a part आपको करके बताता हूँ, इसमें आपको एक subtraction का sum दिया है, 4, 27, 193, और बोला गया है, estimate the sum or the difference, जो भी आपका difference या sum है, इसको estimate करो, तो हम क्या करेंगे, पहले इ नमबर पकड़ा, 2 है, 5 से छोटा है, मतलब no change, मतलब 4 में कोई change नहीं होगा, तो यह 4 ऐसा आगा, ऐसा आएगा, and 2 0 लग जाएंगे, 2 digit है, 2 0 लग गए, यहाँ पे second number है, 9, 9 तो 5 से बड़ा है, तो यह आगे वाले number को change कर देगा, एक number plus कर देगा, 2 कर देगा, और यहाँ यहाँ पे 0, यहाँ पे 0, 2 number है, 2 0, अब आप easily कर सकते है, 400 minus 200, answer आपका आगया, 200, इसी तरीके से आप question number 1 के, A, B, C, आप तीनों करेंगे, अब उसके बाद आपकी word problems आ जाती है, which is for question number 2, 3, and 4, ओके, तो इसको करने का एक तरीका है, हम इसकी equation बनाएंगे, फिर उसका estimate करे and then हम आगे इसका proceed करेंगे, ठीक है, तो now coming to question number 2, question number 2 कहता है, in a canteen, the canteen of the school orders 85 cartons of juice, 72 cartons of apple juice and 65 cartons of mixed fruit juice, estimate the total number of juices, juice carton order, मतलब एक canteen, एक school canteen में 85 cartons तो orange juice आए, 72 cartons है, apple juice और 65 cartons, I have mixed fruit juice, अब estimate करना है कि total किते cartons है, तो पहले तो हम इसका equation बनाएंगे, कि हमें total number of cartons बदा करने है, तो हम क्या करेंगे, हम 85 plus 72 plus 65 cartons करेंगे, तो हमें answer पता चल जाएगा, अब हम इसका estimate निकालेंगे, estimate कैसे निकालते हैं, second number देखा 5 है, तो यह 5 है, तो आगे वाला number change हो जाएगा, यह 90 बन जाएगा, second number 2 है, 5 से छोटा है, तो आगे वाला number change नहीं होगा, तो यह 70 बन जाएगा, second number 5 है, अगर 5 है, तो आगे वाला number change होगा, तो plus 1 हो जाएगा, 7 और यह 0, अब इनका plus करेंगे, जो भी answer आएगा, वो answer हो जाएगा, ठीक है, अब coming to question number 3, question number 3 आपको क्या state करता है, question number 3 states, अग गाडनर प्लांट 3006 सैंप्लिंग्स इंदपा, सैंप्लिंग्स होते हैं, जो छोटे छोटे पौधे नहीं होते हैं, जो जमीन में अपन बोते हैं, फिर वो बड़े पौधे बनके, फिर पेड बनते हैं, तो जो छोटे पौधे होते ह उनको सैंप्लिंग्स कहते हैं, तो एक गाडनर ने 3006 सैंप्लिंग्स प्लांट किये एक पार्क में, बहुत तेज बारिश होई और उसमें से 1769 सैंप्लिंग्स डैमेज हो गए, तो अब हमें बताना है कि कितने सैंप्लिंग्स बच गए, तो टोटल कितने थे, टोटल हमारे पास sampling थे 3006, उसमें से कितने damage हो गए, उसमें से 1769 damage हो गए, तो अब हमें estimate बताना है कि कितने बच्चे, तो अब इसका estimate हम निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, second number क्या है, second number 0 है, जो 5 से छोटा होता है, अगर 5 से छोटा होता है, तो ये number change नहीं होगा, तो ये क्या रहेगा, 3, और 0, 0, 0, 3, 0 लगा देंगे, minus, अब यहाँ पे second number क्या है, 7, जो 5 से बड़ा है, 5 से बड़ा होगा, तो मतलब आगे वाला number change हो जाएगा, plus 1 हो जाएगा, तो वो बन जाएगा 2, और 1, 2, 3 digit हैं, तो हम 3, 0 लगा देंगे, इसको minus करेंगे, जो answer आएगा, वो के question का answer होगा, ओके, now coming to question number 4, question number 4 states करता है, out of the 8526 flats in the new colony, 4839 flats sold, estimates how many flats still unsold, एक colony थी, उसमें total 8526 flats थे, ठीक है, उसमें say 4839 flats बिग गए, तो अब बताओ कितने flats बचे, तो इसका हम पहले equation मनाएंगे, क्या करेंगे, minus करेंगे, total flats में से, अगर हम जो flats big गए हैं, उनको minus करेंगे, तो हमें पता चल जाएगा, कि कितने unsold flats हैं, अब इसका estimate निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, यहाँ 5 है तो, आगे वाला number, यह आपको आता है करना, कैसे आपे number निकलेगा, और यहाँ पे अगर 8 है, यह 5 से the difference of 517 and 261, मतलब इन दोनों का difference निकालो, estimate, तो equation मनेगी, this minus 267, इन दोनों का estimate निकालोगे, यहाँ पे, और उन दोनों को minus करोगे, तो जो भी आपका answer आया, जो भी आपका answer आया हो, आपका answer हो जाएगा, ठीक है, तो इसी तरीके से आपको ये 5 questions self-practice 4G के, आपको करने है, ठीक है, estimate निकालने का तरीका अगर आपको आ गया, तो ये questions आप बहुत easily कर पाऊगे, तो आज का आपका assignment ये है, कि आपको exercise 4F and 4G submit करानी है, और इसी submission के साथ हमारा ये chapter subtraction खतम हो जाएगा, ठीक है, इसके बाद हम नया chapter start करेंगे, which is the multiplication, तो आप ये exercise फटा-फट से complete करक के submit कराई है, and then we will move to the next chapter, okay class, thank you.